हेलो बच्चों, मैं हूं शुभम गुप्ता और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं कक्षा दसवीं के पाठ्यक्रम की एक और कविता जिसका शीर्षक है संगतकार। बच्चों, संगतकार जो है वो श्री मंगलेश डबराल जी की बहुत ही प्रमुख रचना है। श्री मंगलेश डबराल जी पारदर्शी कवियों में से एक माने जाते हैं। इनके बारे में आपको ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना जान लीजिए कि इन्होंने जो भी कुछ लिखा है, इनकी सभी राइटिंग्स में ये हमेशा उन लोगों के बारे में लिखते हैं जो पर्दे के पीछे रहते हैं, है ना। जैसे स्टेज पे एंकर सामने है या परफॉर्मर सामने है, पर पर्दे के पीछे भी बहुत लोग हैं जो पूरे कार्यक्रम को संचालित कर रहे हैं। ये बिहाइंड द कर्टन वाले लोग नहीं होंगे तो शायद प्रोग्राम ही सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा। तो ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। ये अपनी रचनाओं में ऐसे ही बिहाइंड द कर्टन्स, पर्दे के पीछे वाले लोगों के बारे में बातें करते हैं। और ये समकालीन हिंदी कवि हैं। समकालीन का अर्थ है कि ये हमेशा समानता के लिए अपनी रचनाएं लिखते हैं। चलिए, अब ये तो कवि के बारे में था, कविता के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। बच्चों, ये जो कविता है संगतकार, ये इस विषय के ऊपर है, इस टॉपिक के ऊपर है। इसका एजेंडा क्या है, वो ये है कि मंगलेश डबराल जी ये कहना चाहते हैं कि जब कोई एक नेता या कोई एक चेहरा दुनिया के सामने आता है तो उसे कामयाब बनाने में या दुनिया के सामने जिस तरह से वो अब है उस तरह से लाने के लिए बहुत लोगों का साथ होता है। पॉलिटिक्स के फील्ड में देख सकते हैं आप, एक्टिंग के फील्ड में देख सकते हैं, जितने भी बड़े दिग्गज हुए हैं, इन्हें दिग्गज सिर्फ इनकी काबिलियत ने नहीं बनाया, इन्हें दिग्गज ऐसे अनगिनत लोगों ने बनाया है जो, जिन्होंने इनके लाइफ के किसी ना किसी मोड़ पे इनका साथ दिया है। और ये जो पोएम है पर्टिकुलरली, इसे हम संगतकार क्यों कहते हैं बच्चों? जैसे आप संगीत की इमेज देख सकते हैं यहाँ पे सॉन्ग की, क्योंकि इस बात को या ये जो मैंने आपको बताया एजेंडा कि पीछे पर्दे के पीछे के लोगों को सामने लाने के लिए, ये एक सिंगिंग शो का या फिर सिंगिंग का एग्जाम्पल लेते हैं कि फॉर एग्जाम्पल एक मुख्य गायक है जो गाना गा रहा है, उसके पीछे और भी बहुत सारे गायक हैं, है ना, एक मेल सिंगर है या फीमेल सिंगर है, एक मेन सिंगर है वो गा रहा है, साथ में बैकग्राउंड सिंगर्स है। हर एल्बम पे फोटो मेन सिंगर का छपता है, उसके नाम पर एल्बम जाती है, पर उस मेन जो गाना गा रहा है उसके संगीत को संभालने के लिए बहुत सारे संगतकारों की ज़रूरत है। तो वो संगतकार सामने नहीं आते बच्चों, लेकिन उनका भी बहुत विशेष योगदान है। चलिए अब कविता को पढ़ते हैं। मुख्य गायक के चट्टान जैसी भारी स्वर का, माफ कीजिएगा, मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज़ सुंदर कमज़ोर कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। अब यहाँ पे इन चार पांच पंक्तियों में मंगलेश डबराल जी क्या कहना चाहते हैं कि मैंने आपको बताया ये जो पोएम है ये एक तरह से सिंगिंग शो के पर्सपेक्टिव से लिखी गई है। तो आप इमेजिन कीजिए कि आपके सामने एक गाने की रिकॉर्डिंग चल रही है या फिर लोग स्टेज पे नॉर्मली परफॉर्म कर रहे हैं। तो हो क्या रहा है बच्चों कि मुख्य गायक जो मेन सिंगर है उसकी चट्टान जैसी आवाज़, चट्टान यानी कि उसकी आवाज़ भारी भरकम है, जो बैकग्राउंड सिंगर्स है उनकी आवाज़ इतनी लोगों को सुनाई नहीं दे रही जितनी इस मेन सिंगर की दे रही है। तो हो क्या रहा है, इसका स्वर बहुत भारी है चट्टान की तरह, और जब आप बारीकी से सुनेंगे तो ध्यान से इस चट्टान जैसी भारी आवाज़ के पीछे और एक सुंदर सी कांपती हुई आवाज़ आ रही है। कांपती हुई का क्या मतलब है? जैसे चट्टान ये कह रहा है कि आवाज़ भारी है, वैसे कांपती हुई ये कह रही है कि कांपती हुई का मतलब ये है कि आवाज़ हल्की हल्की आ रही है। हालांकि इस हल्की आवाज़ का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, पर ये हल्की हल्की आवाज़ आ रही है तो कवि शुरू शुरू में ये सोचता है कि यार ये कौन है जो हल्का हल्का मेन सिंगर के पीछे गा रहा है। या तो ये जो शख्स है, ये जो मुख्य गायक है उसका कोई शिष्य है। जैसे आपको पता है भारतीय सभ्यता में गुरु का स्थान हमेशा ऊपर है। जब गुरु या गुरुजन या जो भी बड़े लोग बोल रहे होते हैं तो छोटे मतलब आवाज़ नीचे करके रखते हैं हमेशा, है ना। गुरु के सामने कोई आवाज़ ऊंची नहीं करता। तो उन्हें लग रहा होगा हाँ ये इनका कोई शिष्य होगा इसलिए इनसे नीची आवाज़ में बात कर रहा है या गा रहा है, या इनका कोई दूर पैदल चलकर सीखने आने वाला रिश्तेदार कि कोई गाना सीखना चाहता था और इनसे बहुत रिक्वेस्ट कर करके इसने फाइनली परमिशन ले ली और अब ये दूर से पैदल चलकर सीखने आया है बेचारा, तो पैदल चलने की वजह से थक गया होगा और क्योंकि ये बड़ी दूर से सिर्फ गाना सीखने आया है इनसे, तो एक तरह से ये इसलिए धीरे धीरे धीमे धीमे है, थोड़ा सहमा हुआ सा है। आप समझ पा रहे हैं ना? मैं हमेशा यही कहता हूँ बच्चों, मैं जो मीनिंग बता रहा हूँ वो सही है ये मैं कभी नहीं कहता, वो सही हो सकता है। एक पर्टिकुलर पोएम में आपको सिर्फ भाव समझना होता है। अगर आपने सवैया वाली पोएम देखी होगी मेरी तो आपको पता होगा कि हमेशा भाव ही समझिए, जो मीनिंग मैं बता रहा हूँ ज़रूरी नहीं है वही सही हो, आप खुद भी मीनिंग लिख सकते हैं, समझिए बस भाव यानी कि भावार्थ समझिए। भावार्थ क्या है कि मुख्य गायक की आवाज़ भारी सी है, बैकग्राउंड सिंगर्स की आवाज़ हल्की सी है। अब ये हल्की आवाज़ सुन करके कवि जो है अजम्पशंस करता है, एजम्पशंस है ना, वो सोचने लगता है। पहला एजम्पशन क्या है कि या तो ये कोई दूर से चल के आने वाला रिश्तेदार है या इसका कोई गुरु है, माफ़ कीजिएगा शिष्य है जो सीखना चाहता है इससे, है ना।
अब आगे देखते हैं। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है, ये अपने ही सरगम या अपने ही सरगम को लांग कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब SANGATKAR ही स्थायी को संभाले रहता है। अब देखते हैं इसका क्या मतलब है। रिश्तेदार तक मैंने आपको बताया, मुख्य गायक की गरज में मैंने आपको बताया मुख्य गायक जो है एक तरह से वो गरज रहा है बच्चों, कि उसकी आवाज़ जो है वो सभी के हृदय को भा रही है या हर किसी को सुनाई दे रही है। हालांकि अगर आप बारीकी से सुनेंगे तो आप कोई भी सॉन्ग उठा करके देख लीजिए फेमस, बहुत सारे लोग हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं, वो गा नहीं रहे हैं पर फिर भी बीट बॉक्सिंग कर रहे हैं या कोई ना कोई साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं ताकि मेन सिंगर की वॉइस को सपोर्ट मिले। खैर, मुख्य गायक की आवाज़ गरज रही है, गूंज रही है और उसमें अपनी गूंज मिला रहे हैं ये लोग, है ना। कि गूंज मिलाने का क्या मतलब है बच्चों, जैसे आप कभी वादियों में गए होंगे, पहाड़ों में आप चिल्लाएंगे तो क्या होता है कि आवाज़ टकरा टकरा के वापस आती है, इसको हम एको बोलते हैं ना, एकोइंग का कॉन्सेप्ट कह सकते हैं। तो इस एको को ही गूंज कहते हैं, आपको पता होगा। तो आप यूँ समझ लीजिए कि जो बंदा पहाड़ में जाके चिल्ला रहा है वो मेन सिंगर है, और जो टकरा के गूंज आ रही है वो SANGATKAR की है, बैकग्राउंड सिंगर्स की है। यहाँ पे भी एक तरह से मेटाफोरिकल कंपैरिजन किया है कवि ने। आगे देखते हैं, वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से कि SANGATKAR हमेशा से मेन सिंगर की मदद करता आया है। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो जाता है, अंतरा क्या होता है बच्चों, मल्टीपल लेवल्स होते हैं गाने के, जैसे सा आ, समझ पा रहे हैं आप कि मतलब टोन आप कह सकते हैं कि एक ही अक्षर है, भले ही अल्फ़ाबेट एक ही है, एक ही अक्षर है, एक ही साउंड है, पर उसको भी आप कितने अलग अलग टोन में या वॉल्यूम लेवल्स में गा सकते हैं। तो ये इसको हम अंतरा अंतरा कहते हैं एक तरह से। मैं श्योर नहीं हूँ पर I guess इसी को अंतरा कहते हैं। तो होता क्या है कि जब वो गा रहा है तो वो अपने अंतरों में खो जाता है कई बार, है ना, क्योंकि सॉन्ग में क्या होता है एक ही अंतरा नहीं चलता रहता, एक अंतरा चल रहा है, अगली लाइन में अगर बीट चेंज हुई अंतरा भी चेंज करना पड़ता है, है ना। इसीलिए तो सिंगर्स का काम इतना आसान नहीं है। तो कई बार वो इस अंतरे के चेंज करने के प्रोसेस में भूल जाता है या भटक जाता है। जैसे कि एक बंदा एक घने जंगल में, है ना, जटिल तानों के जंगल में, यानी कि घने जंगल में खो जाता है, या फिर अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में। अपने ही सरगम यानी कि अपने ही सुर कि गाने की जो लिरिक्स है उससे कई बार सिंगर भटक जाता है। होता है ऐसा कई बार, प्रोफेशनल सिंगर्स के साथ ना होता हो या उनके साथ भी कभी-कभी होता है कि वो अपने लिरिक्स से भटक जाते हैं और उसे लांग करके अनहद में कहीं और चले जाते हैं वो, है ना। तब क्या होता है, तब SANGATKAR ही स्थायी को संभाले रहता है।
स्थायी यानी कि क्या, जो प्रेजेंट सिचुएशन है, प्रेजेंट में जो सॉन्ग चल रहा है, अब वो देख रहा है कि मेन सिंगर थोड़ा ऑफ द ट्रैक जा रहा है, तो संगतकार तुरंत अपना सपोर्ट देना शुरू करता है, उसको याद दिला देता है, हाँ ये ट्रैक है, ये ट्रैक है, उसे वापस ट्रैक पे ले आता है। जैसा समेटता हो मुख्य गायक का पीछे हुआ, पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था। अब यहाँ पे बहुत इमोशनल टच दिया है मंगलेश डबराल जी ने। उन्होंने कहा है कि ये जो प्रोफेशनल सिंगर है, जो मेन सिंगर है, वो भी कई बार भटक जाता है। अब ऐसे ही में जो संगतकार है, जिसका चेहरा भी कई लोग नहीं देखते, जो कभी सामने नहीं आता, जो पीछे से सिर्फ सपोर्ट कर रहा है, अब क्या होता है कि जब मेन गायक जो है वो भटक जाता है तो ये लोग उसे सपोर्ट दे के वापस ट्रैक पे ले आते हैं। और फिर क्या होता है, उसको वो उसके बचपन का समय याद दिलाता है। बचपन का समय कैसे, कि नौसिखिया का क्या मतलब होता है बच्चों, कि नया नया सीखने वाला, है ना। जैसे आप लोग भी अभी नौसिखिए हैं क्योंकि आप ये पाठ नया नया सीख रहे हैं। मैं, मैं नौसिखिया नहीं हूँ क्योंकि मैं ये पाठ पहले ही पढ़ चुका हूँ तभी आपको पढ़ा रहा हूँ। तो इस तरह से जब कोई बंदा नया नया सीखता है ना तो उससे गलती होती है। तो ऐसे में क्या होता है, उसका जो गुरु है या तो वो उसको समझाता है, या कई बार क्या होता है कि उसके आसपास के लोग, उसके परिवार के लोग वो उसको बताते हैं कि नहीं बेटा ये तुम गलत कर रहे हो, इसको इस तरीके से करो, है ना। तो नौसिखिया से वो कवि यही कहना चाहते हैं कि जो मुख्य गायक है ये भटक जाता है, तब संगतकार उसको याद दिलाता है उस समय की कि जब तुम शुरू शुरू में सीख रहे थे तब भी तुमको कोई करेक्ट कर रहा था, है ना। तो आज मैं तुमको करेक्ट कर रहा हूँ ताकि तुम सही तरीके से गाओ। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, तार सप्तक यानी कि क्या, तारों यानी कि संगीत के तारों की बात हो रही है यहाँ पे, कि जब सॉन्ग गाते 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 लंबा सॉन्ग है, उसका गला बैठने लगता है, थकने लगता है वो थोड़ा थोड़ा। प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज़ में राख जैसा कुछ गिरता हुआ। अब क्या है कि लंबे समय तक गाना गा रहे हैं गा रहे हैं, कई बार क्या होता है मुख्य गायक की आवाज़ एकदम से बैठने लगती है, उसकी एक्साइटमेंट कम हो जाती है कई बार ना, एक ही गाना उसको ना जाने कितनी बार गाना पड़ता होगा, उसकी आवाज़ जो है वो राख जैसी, राख जैसा क्यों कहा गया है बच्चों, आपको पता है ना, राख जो है उसमें अपना कोई वेट नहीं होता। आप कोई पेपर जलाइए या कुछ भी जलाइए, उसकी राख जो है एशेस, वो बहुत हल्की होते हैं, यानी कि हल्के से हवा के झोंके से भी वो उड़ जाते हैं। तो इस तरह से जो मुख्य गायक का संगीत है वो बिखर सकता है, पर उसे, उसे बिखरने से बचाता कौन है, संगतकार। तभी मुख्य गायक, मुख्य गायक को ढाढ़स बंधाता कहीं से चला आता है संगतकार। संगतकार का स्वर कभी-कभी वह ये भी, कभी-कभी वह यो ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, जैसा मैंने बताया राख जैसा उनका स्वर बिखर ना जाए, तो उनका ढाढ़स बंधाने का क्या मतलब है, आ, एक तरह से कॉन्फिडेंस बिल्ड करना, मोटिवेट करना। तो वो इनको मोटिवेट करता है जो संगतकार है अपने सपोर्ट से कि तुम चिंता मत करो, तुम अकेले नहीं हो, हम तुम्हारे साथ हैं।
और क्या करता है, यो ही उनका साथ दे देता है यह बताने के लिए कि वो अकेले नहीं है। और यह से और यह कि यह फिर से गाया जा सकता है, गाया जा चुका राग, है ना। संगतकार ये क्या करता है, एक तो कॉन्फिडेंस बिल्डअप करता है कि नहीं नहीं तुम अपना एक्साइटमेंट मत लूज़ करो, चलो साथ मिलकर फिर गाते हैं, हो सकता है तुम मतलब तुम थोड़े से ऑफ ट्रैक हो गए हो, चलो फिर से गाते हैं साथ मिलकर के, और ये दोबारा गाया जा सकता है, चलो गाते हैं इसको। मोटिवेट करता है। और उसकी आवाज़ में जो हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उनकी मनुष्यता समझ समझा जाना चाहिए, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। यही पोयम का एसेंस है कि एक संगतकार जो है वो मुख्य गायक जब भटक जाता है, जब उसको एक तरह से वो थोड़ा अनहैप्पी सा हो जाता है, वो उत्साह खो देता है, है ना, उसकी आवाज़ राख जैसे होने लगती है, यानी कि बिखरने लगती है, तब संगतकार उसे समेटता है, उसे बताता है कि तुम अकेले नहीं हो, मैं तुम्हारा सामान, माफ़ करो, तुम्हारे स्वर को सपेटने समेटने के लिए हूँ, चलो फिर से गाते हैं, हम मिल करके गा सकते हैं। उसको मोटिवेट करता है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल अप करता है। और ऐसा करते हुए भी वो कभी मुख्य गायक की जगह नहीं लेता। जब मुख्य गायक भटकने लगता है वो उसका सपोर्ट करता है और वापस पीछे चले जाता है। वो खुद आगे आकर या मुख्य गायक से ऊंची आवाज़ में गाना नहीं गाता। और इस चीज़ को उसकी कमज़ोरी नहीं, उसकी महानता समझनी चाहिए, उसकी मनुष्यता समझनी चाहिए। यही जो है इस पूरे कविता का भाव है, अर्थ है। फिर भी आप पढ़ सकते हैं, है ना, कि आ, भाव में मैंने क्या लिखा है बच्चों, कि संगतकार की भूमिका को महत्व दिया गया है कि मुख्य गायक की श्रेष्ठता तो है, मुख्य गायक श्रेष्ठ तो है, पर क्या होता है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं चाहिए तो, ये लंबा चौड़ा आपको आंसर याद करने की ज़रूरत नहीं है, एसेंस समझ जाइए, ओन वर्ड्स में लिख दीजिए ना। अलग अलग कवि अलग अलग उद्देश्यों से, इंटेंशन से पोयम लिखते हैं, आप बस भाव को समझिए, भावार्थ लिखिएगा। तो इस पोयम में यही है कि एक बंदा जो आज दुनिया के सामने है, सिर्फ संगीत के क्षेत्र में नहीं, किसी भी क्षेत्र में, उसे सामने लाने में बहुत लोगों का योगदान है। और अगर वो लोग खुद सामने नहीं आ रहे तो ये उनकी कमज़ोरी नहीं है कि अरे वो इतने टैलेंटेड नहीं है इसलिए सामने नहीं आ रहे, ये गलत सोच है, ये उनकी मनुष्यता है। वो जानते हैं कि नहीं यार मुझे सामने आने की ज़रूरत नहीं है, मुझे बस इसका साथ देना है। तो ये लोग ज़्यादा महान है एक तरह से मुख्य गायक से और मुख्य लोगों से, है ना। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। कविता का उद्देश्य आप समझ सकते हैं क्या है, संगतकार की विशेषता बताना, संगतकार को प्रेरक रूप में उभार कर दिखाना। कविता का मूल स्वर क्या है, नर होना निराश करो मन को, है ना। इसका मतलब क्या है? नर हो ना निराश करो मन को, कि कभी अपने मन को निराश मत करो, हमेशा उम्मीद रहती है और ऐसे लोगों का सम्मान करो जो खुद आगे ना आए पर तुम्हें आगे लाने में उनका योगदान है। तो इसी के साथ बच्चों SANGATKAR कविता की एक्सप्लेनेशन पूरी होती है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगली वीडियो आपको किस पोएम पे चाहिए ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बचा-, बताइएगा। शुक्रिया।